दोस्तों यहाँ पर लाइव प्रूफ के साथ देख सकते हैं, हमने kissht app के माध्यम से loan लिया है और यह loan हमारे बैंक अकाउंट में तुरंत ही ट्रांसफ़र कर दिया गया है। अभी के समय में loan लेना बिल्कुल आसान हो चुका है। आप लोग घर बैठे आधार कार्ड और पैन कार्ड के द्वारा आसानी से loan ले सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको हम kissht app के माध्यम से loan apply करने के लिए डिटेल में बताने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर बता दूं कि Kissht app RBI approved NBFC company है, तो आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा सबसे बड़ी बात है, यदि आप kissht app के माध्यम से loan लेते हैं तो आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट स्टेटमेंट की जरूरत नहीं पड़ती है। साथ ही आपके बैंक अकाउंट में तुरंत ही loan अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाता है। यूट्यूब पर आपको काफ़ी सारे वीडियो मिल जाएंगे, लेकिन हर एक वीडियो में loan लेकर के लाइव प्रूफ के साथ नहीं दिखाया गया है। लेकिन हम जितने भी वीडियो बनाते हैं उसमें हम आपको loan लेकर के लाइव प्रूफ के साथ दिखाते हैं। तो आप लोग किस तरह से kissht app के माध्यम से loan लेंगे, चलिए आपको हम loan लेकर के लाइव प्रूफ के साथ दिखाते हैं। दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में kissht app का लिंक दिया है, आप लोग क्लिक करके kissht app को इंस्टॉल कर लेंगे। चलिए हम इंस्टॉल पे क्लिक करके इंस्टॉल कर लेते हैं। अब यह इंस्टॉल हो चुका है, चलिए ओपन पर क्लिक करके ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए साइन अप करने के लिए आ गया, तो आप यहाँ पर दो तरह से साइन अप कर सकते हैं। आप यहाँ पर मोबाइल नंबर के माध्यम से साइन अप कर सकते हैं या फिर गूगल या फिर फेसबुक के माध्यम से भी साइन अप कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर मोबाइल नंबर के माध्यम से साइन अप करेंगे, तो हम इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद अब यहाँ पर देखिए आगे का प्रोसेस होगा। अब यहाँ पर देखिए डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। सबसे पहला यहाँ पर है फर्स्ट नेम, तो आप यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद आप इस बॉक्स में अपना लास्ट नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है ईमेल आईडी, तो आप इस बॉक्स में अपना ईमेल आईडी फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए परमिशन के लिए आ गया है, तो आपको यहाँ पर एसएमएस का परमिशन, लोकेशन का परमिशन, फोन का परमिशन देना होगा। चलिए इसके बाद आप रीड एंड एक्सेप्ट पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ से अलाउ कर लीजिए, अलाउ पर क्लिक कर लेंगे, अलाउ कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए लोकेशन का परमिशन मांगा जा रहा है, तो आपको यहाँ पर इनेबल लोकेशन पर क्लिक करना है और आप यहाँ से लोकेशन को ऑन कर लेंगे। इसके बाद बैक हो जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर लोकेशन को ऑन करने के बाद भी आपको यहाँ पर इस तरीका से शो करता है, तो आप ऐप को क्लोज करके फिर से ऐप को ओपन करेंगे। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देखिए बताया गया कि आप लोग kissht app के माध्यम से 6 लाख रुपए तक loan ले सकते हैं। इसके अलावा आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, आप यहाँ पर ऐप को रेफर करके भी पैसे कमा सकते हैं। चलिए अब यहाँ पर loan apply करने के लिए आप अप्लाई now पे क्लिक कर लेंगे।
अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब आपको इस तरीका से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देखिए बताया गया कि आप लोग kissht app के माध्यम से दो लाख रुपए तक loan ले सकते हैं। यह loan 100% डिजिटल प्रोसेस में होगा। इसके अलावा आपके बैंक अकाउंट में तुरंत ही loan अमाउंट क्रेडिट कर दिया जाता है। साथ ही यहाँ पर देखिए लिखा है जीरो हिडन चार्जेज, तो कोई भी आपको अलग से चार्ज नहीं लगेगा। और यहाँ पर loan apply करने के लिए आपको बेसिक डिटेल फिलअप करना होगा। इसके बाद आपको केवाईसी कंप्लीट करना होगा। इसके बाद आपके बैंक अकाउंट में loan अमाउंट क्रेडिट कर दिया जाता है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर लेट्स स्टार्ट पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। सबसे पहला यहाँ पर है इंटर पैन कार्ड नंबर, तो आप यहाँ पर अपना पैन कार्ड नंबर फिलअप करेंगे। यहाँ पर पैन कार्ड नंबर फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब जो भी आपके पैन कार्ड पर नाम लिखा हुआ है यहाँ पर वह नाम शो करता है। इसके बाद आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। सबसे पहला यहाँ पर है सेलेक्ट योर जेंडर। यदि आप मेल हैं तो आप यहाँ पर मेल को सेलेक्ट करेंगे, लेकिन यदि आप फीमेल है तो फीमेल को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है select your date of birth, तो आप इस बॉक्स में अपना डेट ऑफ बर्थ फिलअप करेंगे। डेट ऑफ बर्थ फिलअप करने के लिए आप इस कैलेंडर के आइकॉन पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है मैरिटल स्टेटस। यदि आपकी शादी हो चुकी है तो आप यहाँ पर मैरिड को सेलेक्ट करेंगे, लेकिन शादी नहीं हुई है तो आप यहाँ पर अनमैरिड को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है फादर नेम, तो जो भी आपके पिताजी का नाम है आप इस बॉक्स में फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए address फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर अपना पूरा पूरा address फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर देखिए लिखा है पिन कोड, तो आप इस बॉक्स में अपना पिन कोड फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर address फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर address फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करने के लिए आ गया है। यदि आप सैलरी पर्सन है तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे, लेकिन यदि आपका खुद का बिजनेस है, खुद का जॉब है तो आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है इंटर योर प्रोफेशन, तो जो भी आप काम करते हैं आप यहाँ पर वह फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है ग्रॉस मंथली इनकम, तो आप महीने में कितना रुपए कमाते हैं आप यहाँ पर वह अमाउंट फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है सैलरी क्रेडिट मोड, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए, आपको जो सैलरी मिलता है वह कैश के रूप में मिलता है तो आप यहाँ पर कैश सेलेक्ट करेंगे। चेक के रूप में मिलता है तो चेक सेलेक्ट करेंगे, लेकिन बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होता है तो आप यहाँ पर बैंक ट्रांसफर को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिजी लॉकर के माध्यम से आधार वेरीफाई करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर फैच आधार पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ से अलाउ कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आधार नंबर फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप इस बॉक्स में अपना आधार नंबर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद जो भी कैप्चा यहाँ पर दिया गया है इस कैप्चा को आप इस बॉक्स में फिलअप कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आया होगा, तो आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे।
अब यहाँ पर देखिए डिजी लॉकर में लॉगिन करने के लिए आ गया है, तो जो भी आपके डिजी लॉकर का लॉगिन पिन है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। यदि आपका डिजी लॉकर में अकाउंट नहीं है या फिर आप डिजी लॉकर का लॉगिन पिन भूल गए हैं, नीचे में फॉरगेट सिक्योरिटी पिन आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए date of birth fill up करने के लिए आ गया है, तो जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ पर डेट, मंथ और ईयर फिलअप करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए डिजी लॉकर का लॉगिन पिन बनाने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर छह अक्षर का लॉगिन पिन बना लेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट है आप उसके सामने वाले बॉक्स में टिक कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर है Aadhaar card, driving licence, PAN verification record, तो आप यहाँ पर आधार कार्ड के सामने वाले बॉक्स में टिक कर लेंगे और पैन कार्ड के सामने वाले बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद अलाउ पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं आ गया your Aadhaar has been successfully verified, तो यहाँ पर हमारा आधार वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए सेल्फी फोटो अपलोड करने के लिए आ गया है, तो आप इस कैमरा के आइकॉन पर क्लिक करके आप इस सर्कल के अंदर अपना सेल्फी फोटो अपलोड कर लेंगे। यहाँ पर सेल्फी फोटो लेने के बाद यूज दिस फोटो पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर देखिए सेल्फी फोटो अपलोड हो चुका है। इसके बाद आप कंफर्म एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है जब तक कि आगे का प्रोसेस होता है। अब यहाँ पर देखिए आ गया address कंफर्मेशन और यहाँ पर करंट address शो करता है। यदि आपका करंट address और परमानेंट address दोनों सेम है तो आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए हमें नौ हजार रुपए का loan अप्रूव किया गया है, यानी कि हम kissht app के माध्यम से नौ हजार रुपए loan ले सकते हैं। आप में हो सकता है कि यहाँ पर ज्यादा loan अमाउंट शो करे या फिर इससे कम loan अमाउंट शो करे, क्योंकि यह क्रेडिट स्कोर पर डिपेंड करता है। यदि हम यहाँ पर नौ हजार रुपए loan लेते हैं तो हमारे बैंक अकाउंट में आठ हजार एक सौ पचास रुपए loan अमाउंट क्रेडिट किया जाएगा। साथ ही यहाँ पर अठारह परसेंट पर एनम के अनुसार से इंटरेस्ट रेट है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर फी स्ट्रक्चर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा है प्रोसेसिंग चार्जेज आठ सौ उनचास रुपए। तो जितना भी यहाँ पर प्रोसेसिंग चार्जेज लिखा हुआ है यह काट करके ही आपके बैंक अकाउंट में loan अमाउंट ट्रांसफर किया जाता है। तो नौ हजार रुपए loan लेते हैं तो प्रोसेसिंग चार्ज काट करके हमारे बैंक अकाउंट में आठ हजार एक सौ पचास रुपए loan अमाउंट ट्रांसफर किया जाएगा। साथ ही यहाँ पर देखिए लिखा है फर्स्ट इंस्टॉलमेंट, तो यहाँ पर डेट और अमाउंट दिया हुआ है कि आपको कितना अमाउंट यहाँ पर पे करना है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर ऐड बैंक पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए बैंक डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। सबसे पहला यहाँ पर आईएफएससी कोड, तो जो भी बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक के ब्रांच का आईएफएससी कोड यहाँ पर फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर, तो आप इस बॉक्स में अपना अकाउंट नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद नीचे में कंफर्म अकाउंट नंबर, तो आप यहाँ पर भी अपना अकाउंट नंबर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर अकाउंट होल्डर नेम, तो आप यहाँ पर अपना नाम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है सेलेक्ट अकाउंट टाइप, यदि आपका सेविंग अकाउंट है तो आप यहाँ पर सेविंग को सेलेक्ट करेंगे। करंट अकाउंट है तो करंट को सेलेक्ट करेंगे, अदर अकाउंट है तो अदर को सेलेक्ट करेंगे, ओवरड्राफ्ट अकाउंट है तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे। प्राय सभी का सेविंग अकाउंट होता है तो आप यहाँ पर सेविंग ही सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। आप यहाँ पर आईएफएससी कोड फिलअप करेंगे तो यहाँ पर बैंक का नाम साथ ही ब्रांच का नाम शो करेगा। इसके बाद आप प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है।
अब यहाँ पर देखिए बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। इसके बाद आप यहाँ पर बैंक अकाउंट को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर आपको वेरीफाई बैंक डिटेल आ जाएगा। इसके बाद आप कंफर्म पे क्लिक कर लेंगे।
इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद आप एक्सेप्ट ऑफर पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों हमारे बैंक अकाउंट में loan अमाउंट ट्रांसफर कर दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है नौ हजार has been transfer to your bank account successfully. आप यहाँ पर व्यू डिटेल्स पर क्लिक करके डिटेल देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए लिखा है अपकमिंग पेमेंट, तो यहाँ पर देख सकते हैं पेमेंट करने के लिए भी ऑप्शन दिया हुआ है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर व्यू डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको loan डिटेल्स शो करेगा। आप यहाँ पर व्यू डिटेल्स पर क्लिक करके loan डिटेल देख सकते हैं। इसके अलावा यदि आप टाइम से पहले loan को क्लोज करना चाहते हैं या फिर ईएमआई पे करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक करके loan अमाउंट पे कर सकते हैं और loan को क्लोज कर सकते हैं। पे नाउ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए टोटल हमें नौ हजार चार सौ बत्तीस रुपए पे करना होगा। तो आप यहाँ पर कई तरीके से पेमेंट कर सकते हैं। आप यहाँ पर यूपीआई ऐप के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई आईडी के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, या फिर बैंक अकाउंट के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, या फिर यूपीआई के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर पे वाया यूपीआई ऐप पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं और loan को क्लोज कर सकते हैं।
तो इस तरह से आप लोग घर बैठे kissht app के माध्यम से loan ले सकते हैं। आपको loan मिलना आपके क्रेडिट स्कोर पर डिपेंड करता है। इसके अलावा यदि आपने पहले किसी भी बैंक से या फिर किसी भी ऐप से loan लिया है और आपने कोई भी ईएमआई मिस कर दिया है तो फिर आपको loan मिलने में दिक्कत हो सकती है। मैंने आपको डिटेल में बता दिया। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना मत भूलिए। आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको यहाँ पर कितना loan ऑफर किया गया है। फिर मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत ख्याल रखिए। Bye, take care.